Hey guys, it's Divyansh, welcome back to another episode of Football Daily. और आज के एपिसोड में ना हम एक्सक्लूसिवली यार florentino perez के इंटरव्यू के बारे में बात करने वाले हैं। यार सही बताऊं यार, इंटरव्यू ओवरऑल अगर देखो ना बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और एंटरटेनिंग था। मतलब मैं तो यार क्रेडिट दूंगा जिसने सवाल पूछे थे, एंड डेफिनेटली जो पेरेज के आंसर भी थे ना वो भी बहुत ज़्यादा अमेजिंग थे। लेकिन सबसे पहले एक एक करके सारी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे और उस पर मैं अपना रिएक्ट करूँगा। सबसे पहले बात करते हैं एम पेटीएम और एम पेपाल पे। अब यहाँ पर पेरेज खेल गया भाई। देखो पेरेज ने दिखा दिया कि why he is one of the smartest businessman and definitely जब वो बात आती है प्रेसिडेंसी की तो भाई उसको कोई बीट नहीं कर सकता। अब यार देखो हम तो फैन हैं तो हम तो गाली गलौज कर सकते हैं Mbappe के साथ, एम पेटीएम के साथ। ट्रस्ट मी, मैं ये सोच रहा था कि अगर ये जो Mbappe और Real Madrid का सागा हुआ ना, उसके बाद जब भी अगर पेरेज के से पूछा जाएगा, I was scared, क्योंकि मेरे को लग रहा था कि पेरेज का कोई भी आंसर ना एक्चुअली में एक तरफा अगर हो गया तो उसके कॉन्सिक्वेंसेज डेफिनेटली फुटबॉल कम्युनिटी में हमको देखने को मिलेंगे। अगर उसने Mbappe की तरफ ले ली कि ठीक है ठीक है ये तो चलता रहता है और हम Mbappe को एक्सेप्ट कर, एक्सेप्ट कर लेंगे तीन साल बाद, तो तब भी मामला अटक जाएगा। और अगर उसने ये कह दिया कि Mbappe की मतलब माँ का वाका सब उसने गाली वाली दे दी, तब भी मामला अटक जाएगा। यहाँ पर वो खेल गया, उसने दोनों में से कोई भी साइड नहीं ली बल्कि दोनों काम कर दिए। अब सबसे पहले उसने Mbappe के बारे में ये कहा कि देखो अगर Mbappe को एमेनुअल मैक्रोन कॉल करता है, अगर उस पर कतर अपना प्रेशर डालता है, अगर उसको इतना पैसा दिया जाता है, उसको जो पोजीशन उसको वो अवार्ड कर रहे हैं, ये सब कर रहे हैं, तो डेफिनेटली किसी का ही मन हट सकता है। और यही हुआ है Mbappe के साथ। लास्ट के पंद्रह दिन में जो पीएसजी ने करा है उससे Mbappe ब्रेन वॉश हुआ है और इसकी वजह से जो उसने डिसीजन लिया है वो उसने लिया है, उसको वो रिस्पेक्ट करता है। अब उसने जब कहा कि Real Madrid के future में, तो उसने सिंपल सा ये कहते हैं कि देखो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि Mbappe और Real Madrid में सब खत्म हो चुका है, यानी कि उसने थोड़ी थोड़ी Mbappe की साइड ली, लेकिन एट the same time उसने ये कह दिया कि मेरे को ये Mbappe नहीं चाहिए, मेरे को चाहिए वो Mbappe जो कि बहुत पहले मेरे को, जो पहले Mbappe था जिसका ड्रीम था Real Madrid के खेलने के लिए, ये Mbappe नहीं चाहिए जो कि हमने लास्ट पंद्रह दिन में देखा था जब उसने अपना डिसीजन बनाया था। यहाँ पे उसने एक तीर से दो निशाने मार दिए। उसने कहीं ना कहीं Mbappe की उतार भी दी, उसने गांड भी मार ली, लेकिन एट the same time उसने वो बिजनेस को ना एक्टिव भी रखा, उसने सारे ब्रिज नहीं तोड़े। क्योंकि डेफिनेटली यार देखो हम इतने सारे पॉडकास्ट कर चुके हैं और डेफिनेटली चाहे हम बाबा की बात करें, मोहक भाई की बात करें, यश की बात करें, तो सबको पता है कि यार लाइक इन फुटबॉल ये सारी ईगो वीगो की बातें बिजनेस से हटकर होती हैं और बिजनेस को पहले रखा जाता है और स्पोर्टिंग प्रोजेक्ट को पहले रखा जाता है। बाकी do let me know इसके रिगार्डिंग आपका क्या ओपिनियन था। बाकी इसी के साथ उन्होंने बात करी यहाँ पर बार्सिलोना और सुपर लीग लेवांडोव्स्की की। सबसे पहले उन्होंने बार्सिलोना के रिगार्डिंग ये चीज़ कही कि देखो Barcelona under Laporta is a very serious club and definitely is one of the biggest club in the world, ये उन्होंने माना। साथ ही साथ उन्होंने माना कि जब ला लीगा के ऑफिशियल, चाहे उसने ये भी तेबस पे टॉन्ट मारते हुए चीज़ कहा हो कि जब भी वो बार्सिलोना की बात करते हैं ना, ऐसा लगता है कि डायरेक्टर बात कर रहा हो, स्पोर्टिंग डायरेक्टर बात कर रहा हो, तो उन्हें बार्सिलोना से हटके कहीं और ज़्यादा इंटरेस्ट लगाना चाहिए कि ला लीगा को कैसे बूस्ट कर सकते हैं। एट the same time उसने ये भी चीज़ मेंशन करी कि बार्सिलोना पे सीवीसी डील साइन करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रेशर बनाया जा रहा था, लेकिन वो चीज़ एक्चुअली में सक्सेसफुल नहीं हुई क्योंकि बार्सिलोना सीरियस क्लब है। आप इससे इसके तार पता कैसे कनेक्ट होते हैं? इसके तार कनेक्ट होते हैं यूरोपियन सुपर लीग से। पेरेज ने ये चीज़ कही कि यूरोपियन सुपर लीग मरा बिल्कुल भी नहीं है, यूरोपियन सुपर लीग जिंदा है और जो ऑब्जेक्टिव है वो हम फुलफिल करेंगे।
उससे इंटरव्यू जब रिपोर्टर ये पूछता है कि भाई ऐसे तो तुमको क्या डर लगता है कि एमानुअल मैक जो अलेक्जेंडर केफरीन है वो तुमको बाहर कर देगा चैंपियन लीग से, तो उसने कहा कि नहीं नहीं हमारी इससे नहीं फटती है, लेकिन यूरोपियन सुपर लीग जिंदा है। अब यहाँ पर मेरे का कंफ्यूजन है कि यार अभी पिछले कुछ टाइम पहले ये रिपोर्ट्स भी आई थी कि यूरोपियन सुपर लीग के जो छः प्रीमियर लीग क्लब्स थे वो कहीं ना कहीं बैकआउट कर चुके हैं। तो यहाँ पर do let me know कि इसके रिगार्डिंग अगर आपके पास कोई अपडेट है या फिर what can be the scenario in the future कि उन छह प्रीमियर लीग से क्लब क्या होगा, क्योंकि ये जो तीन फाउंडर है बार्सिलोना, यूवेंटस और Real Madrid, ये तो यहाँ पक्के पक्के तौर पर हैं। इसी के साथ उन्होंने लेवेंडोव्स्की के रिगार्डिंग ये चीज़ कहा कि देखो भाई मैं स्पोर्टिंग डायरेक्टर नहीं हूँ बार्सिलोना का, लेकिन जहाँ तक मेरे को पता है Barcelona Lewandowski को साइन कर सकती है और ये चीज़ बहुत बहुत ज़्यादा पॉसिबल है। इसमें मैं आपको अपडेट दे देता हूँ कि आज यहाँ पर बारसा के जो सोशियोज हैं वो इकोनॉमिक लेवल्स पे या फिर इकोनॉमिक जो प्रपोजल आएगा उस पर अपनी ग्रीन लाइट दे सकते हैं या फिर वो उस पर अपनी रेड लाइट भी दे सकते हैं। अब इसके रिगार्डिंग यार मेरे को एक अच्छा सा ओपिनियन मिला था, मैंने डेफिनेटली सोचा कि आपके साथ डिस्कस करूँ and do let me know in the comment section. उस ओपिनियन में, उस रिपोर्ट में एक्चुअली में ये चीज़ लिखी गई थी कि अगर बार्सिलोना लेवेंडोव्स्की के लिए 50 मिलियन दे रही है, वो भी तब जब वो 34 साल का है और उसके कॉन्ट्रैक्ट में सिर्फ 12 महीने बचे हैं, तो एक्चुअली में ये एक बार्तोमो टाइप साइनिंग होगी। इसके रिगार्डिंग आपका क्या ओपिनियन है, what's your opinion on this, do let me know in the comment section. इसी के साथ यार बात करते हैं थोड़ी सी Benzema की। अब यहाँ पर florentino perez से जब ये पूछा जाता है कि भाई Benzema का जो रिप्लेसमेंट होगा वो आएगा, तो उसने कहा कि बिल्कुल आएगा Benzema का रिप्लेसमेंट, लेकिन वो तभी आएगा जब Benzema को हमको सही में रिप्लेस करना पड़ेगा। उसने मतलब कुल मिला के उसने ये चीज़ कही है कि हम Benzema का रिप्लेसमेंट तब नहीं लेके आएंगे जब Benzema को हमको सब्सटीट्यूट पे बिठाना पड़ेगा, यानी कि Benzema बेंच पे नहीं बैठेगा। तो ये चीज़ तुम कंफर्म मान के चलो कि एक दो साल में शायद से Benzema को वो ट्रांसफर मार्केट में अवेलेबल कर सकता है, जो कि वो हमेशा से करता हुआ आया है, चाहे वो Ramos की बात हो, चाहे वो वरान की बात हो, चाहे वो क्रिस्टियानो की बात हो, चाहे वो कहीं ना कहीं अब Benzema की बात भी हो। इसी के साथ अगर बात करें सर्जियो Ramos की, तो एल कैपितानो के रिगार्डिंग उसने ये कमेंट किया है कि देखो सर्जियो Ramos का मतलब देखो उसने स्ट्रेट फॉरवर्डली निकाला, लेकिन मेरे को हिंट मिल गया कि जब उससे पूछा जाता है कि क्या Ramos Real Madrid में आ सकता है, तो उसने ये चीज़ कही कि वो डिपेंड करता है कि Ramos फुटबॉल के बाद क्या करेगा। यानी कि ये तो चीज़ कंफर्म है कि फुटबॉल प्लेइंग में, यानी कि जब तक वो करियर प्लेइंग करियर उसका चालू है, Ramos अपने एल कैपितानो Real Madrid में वापस नहीं देखेंगे। बाकी ये था यार florentino perez का वो इंटरव्यू काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा मेरे को और काफ़ी डेफिनेटली जो सवाल थे ना वो भी काफ़ी वैरायटी के थे। बाकी do let me know कि इसके पूरे इंटरव्यू के regarding what's your opinion and do let me know in the comment section. बाकी अगर आपको एपिसोड पसंद आए तो एपिसोड को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको इसी तरह फुटबॉल से एक्सक्लूसिव कंटेंट चैनल पर मिलता रहेगा। तब तक के लिए stay tune, stay safe and I see you guys in the next episode.